Hello and welcome back to channel Sangai. मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का वीडियो राजस्थान, महाराष्ट्र और उन स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए है जो CHO बनना चाहते हैं। तो अगर आप इन स्टेट्स में CHO बनना चाहते हो और उसके लिए प्रिपरेशन कैसा करें इसके बारे में आप देख रहे हो तो आप सही वीडियो पे लैंड किए हो। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं how to prepare to become CHO। अब क्या है, आने वाले दिनों में भी कई अदर स्टेट्स में CHO के वैकेंसीज आने वाले हैं, तो एंट्रेंस एग्जाम तो होने ही वाली है, उसके लिए भी ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने हमारा नया ऐप मेडिकेमी लॉन्च किया है। अभी तक अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड करिए। और CHO के क्रैश कोर्स शुरू हो चुके हैं जो कि 16 दिसंबर से लाइव लेक्चर्स डेली चल रहे हैं। अभी अगर आपने एनरोल नहीं किया है, आप महाराष्ट्र से हो, राजस्थान से हो और आप चाहते हो 28 डेज में प्रिपेयर करना अच्छे से and to pass the CHO entrance exam, go download the app and enroll into the CHO crash course now. Video को शुरू करते हैं। अब CHO की एंट्रेंस एग्जाम पास करने के लिए कुछ चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। First thing, number of questions, कितने क्वेश्चंस आपको एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। सेकेंड थिंग, मार्क्स, कितने मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन होता है और आपकी पूरी एंटायर जो क्वेश्चन पेपर रहेगी, जो एग्जाम रहेगी, वो कितने मार्क्स के लिए रहेगी। थर्ड थिंग, टाइम, वो जो पूरे एंटायर क्वेश्चन पेपर का या फिर पूरे एंटायर एग्जामिनेशन का जो टाइम पीरियड है वो कितना है, वो आपको समझ में आना चाहिए। Fourth thing, syllabus and fifth thing, notes या फिर रिसोर्सेस। अब जब आपको टाइम पता है, आपको क्वेश्चन नंबर्स पता है कि कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, कितने मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, नेगेटिव मार्किंग है या नहीं, फिर उसके बाद बात आती है बुक्स की, सिलेबस की। बुक्स की या फिर सिलेबस की अगर हम बात करें तो अगर आप हमारे कोर्स में एनरोल होते हो तो आपको बुक्स लेने की या फिर बाय करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बुक्स के जो प्राइस है ना, उसी प्राइस और उससे कम प्राइस में और उसके आजू बाजू जो प्राइस रहेगा, जो आज की ऑफर चल रही है, उसके अकॉर्डिंग आपको उस प्राइस में लेक्चर्स भी मिल रहे हैं, तो जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है। तो आप कोर्स में ही एनरोल करिए। बात करें सेकंड सिलेबस की, तो सिलेबस के ऊपर हमने डिटेल वीडियो बनाया है। अब इसमें हम बात करेंगे कि एग्जाम के लिए प्रिपेयर कैसे करें, स्टडी कैसे करें। फर्स्ट थिंग, जब आप स्टडी करोगे तो मेजर जो सब्जेक्ट्स है ना, जैसे कि पब्लिक हेल्थ है यानी कि कम्युनिटी, फिर उसके बाद चाइल्ड हेल्थ, मैटरनल हेल्थ, ये जो कुछ पॉइंट्स है ना, ये कुछ टॉपिक्स है या फिर ये जो सब्जेक्ट्स है ना, इन पर आप ज्यादा फोकस करिए। मान के चलो आपके पास 10 दिन है, सो 10 दिन में से seven, six to seven days आप इन तीन सब्जेक्ट्स के लिए दीजिए।
तो जैसे आप पूरा जो कम्युनिटी या फिर पब्लिक हेल्थ है ना, वो आप कवर करोगे, फिर चाइल्ड हेल्थ आपको कवर करना है, फिर उसके बाद आपको जो मैटरनल हेल्थ के टॉपिक्स है वो कवर करने हैं। अब क्योंकि मैं CHO हूँ और क्योंकि जो वर्क प्रोफाइल है, जॉब प्रोफाइल है, इसकी जानकारी है कि आपको क्या काम करना है, इसलिए मैं अपने एक्सपीरियंस से डेफिनेटली आपको बता सकता हूँ। कोई पोस्ट है जिसके लिए आप अप्लाई करने वाले हो और अगर उसके एंट्रेंस एग्जाम हो तो उसके एंट्रेंस एग्जाम में उस पोस्ट के रिलेटेड नॉलेज आपको होना चाहिए, जिसके ऊपर जो एंट्रेंस एग्जाम है ना उसमें क्वेश्चंस आएंगे। मतलब जो CHO के बाद आप जॉब करने वाले हो उसी के related most of the questions आपको पूछे जाएंगे। तो स्टडी करते समय आपको नॉन कम्युनिकेबल डिसऑर्डर्स के बारे में अच्छे से पढ़ना है, जैसे कि हाइपरटेंशन, डायबिटीज, कैंसर्स। कैंसर्स में भी ओरल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और सर्वाइकल कैंसर। अब ये तो इनके बारे में इंट्रोडक्टरी पार्ट आप पढ़ोगे, लेकिन इसमें मैनेजमेंट भी आपको पढ़ना है कि इन डिसऑर्डर्स को कैसे मैनेज किया जाए, इन डिसऑर्डर्स को कैसे आप ट्रीट करें, तो उनके रिलेटेड जो फार्माकोलॉजिकल स्टडी रहेगा ना वो भी आपको करना है। उसके बाद अब आपने इन तीन सब्जेक्ट्स को अच्छे से टारगेट किया है, स्टडी किया है। CHO मतलब कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर। कम्युनिटी के रिलेटेड आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। जब आप कम्युनिटी में काम करते हो तो इसमें कुछ नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स होते हैं for the health of community. तो सेकेंड प्रायोरिटी आपकी जो रहेगी वो नेशनल हेल्थ प्रोग्राम्स के रिगार्डिंग रहनी चाहिए। पहले तो एब्रीवेशंस आपको समझ में आने चाहिए, शॉर्ट फॉर्म्स, जो कि जैसे कि, अ, आर एन टी सी पी है तो उसका फुल फॉर्म क्या है, एन ई पी है तो उसका फुल फॉर्म क्या है, या फिर एड्स है तो उसके रिगार्डिंग कौन सा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम है, डायबिटीज है तो उसके लिए कौन सा है, स्ट्रोक, कैंसर उसके लिए कौन सा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम है। जो डिसऑर्डर्स है ना उसके रिलेटेड हेल्थ प्रोग्राम्स आपको पता होना चाहिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, वो हेल्थ प्रोग्राम कब लॉन्च हुआ है उसकी डेट और उसका ईयर आपको याद रहना चाहिए। मोस्ट ऑफ द एमसीक्यूज में ये कंफ्यूजिंग हो जाता है, so you should know that. उसके अलावा वो पर्टिकुलर हेल्थ प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया, ऐसा भी है कि कुछ हेल्थ प्रोग्राम्स के नाम बाद में चेंज किए गए, तो वो भी आपको याद रखना है। So this is all about the health programs. Health programs के बाद अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको प्रिपेयर करना है वो है न्यूट्रिशन। मोस्टली अब कोई भी टॉपिक हो इसमें आपको मैटरनल हेल्थ मतलब in pregnancy, child and adolescent इसका स्टडी करना है। तो न्यूट्रिशन इन प्रेगनेंसी और या फिर लैक्टेटिंग मदर इसके रिगार्डिंग आपको पढ़ना है। उसके अलावा, अ, चाइल्ड में कैसा न्यूट्रिशन होना चाहिए वो पढ़ना है एंड एडोलसेंट। न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग कुछ हेल्थ प्रोग्राम्स है, न्यूट्रिशन के रिगार्डिंग कुछ डिसऑर्डर्स है जैसे कि पीईएम, प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन, या फिर एनीमिया हुआ तो उसके रिगार्डिंग जैसे कि विटामिन ए प्रोफिलैक्सिस ट्रीटमेंट जैसे चीजें होती है, वो आपको कलेक्टिवली समझना, अंडरस्टैंड करना जरूरी है। न्यूट्रिशन के बाद अगला इंपॉर्टेंट चीज आती है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी हेल्थ सेक्टर का या फिर किसी भी हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का, वो है इम्यूनाइजेशन। जो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है ना वो आपको बाय हार्ट होना चाहिए। कब कौन सी वैक्सीन लगाई जाती है, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन और डोसेज, ये आपको पता होने चाहिए।
ये जो इम्यूनाइजेशन शेड्यूल है इसके ऊपर डेफिनेटली आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए बाय हार्ट करिए इम्यूनाइजेशन शेड्यूल। अब इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में आपको कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि काफी चेंजेस इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में आ चुके हैं, तो जो लेटेस्ट है, अपडेटेड है, उसे आपको पढ़ना है और अच्छे से याद करना है। तो ये इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स है ना, इनको आपको ज्यादा टाइम देना है। इसके अलावा जब आप स्टडी करोगे तो हर एक डिसऑर्डर और उसका कॉजेटिव एजेंट क्या है ना, उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। मान के चलो मेनिंजाइटिस है तो उसका कॉजेटिव एजेंट क्या है वो आपको पता होना चाहिए। Malaria causative agent, dengue causative agent और चिकनगुनिया कॉजेटिव एजेंट। तो हर एक डिसऑर्डर का, हर एक डिसीज का, वो बैक्टीरियल हो, वायरल हो या फिर फंगल हो, उसका कॉजेटिव एजेंट आपको पता होना चाहिए। एंड उस पर्टिकुलर डिसऑर्डर के रिगार्डिंग कौन सी वैक्सीन है, उसके लिए कौन सी वैक्सीन अवेलेबल है, अगर वैक्सीन अवेलेबल है तो वो कौन सी है, इसके बारे में भी आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। ये जो चार पांच चीजें मैंने बताई है ना, उसमें सब कुछ कवर हो गया है, सब कुछ कवर हो गया है। सिर्फ इसमें अब अगर मेडिसिन का कुछ पार्ट या फिर सर्जरी का कुछ पार्ट आप पढ़ो, उसमें फिर palliative care, elderly care and burns, burns के रिगार्डिंग अगर आप कुछ पढ़ते हो then everything is okay, everything is fine, सब कुछ सॉर्टेड हो जाता है। ईएनटी के रिगार्डिंग जो क्वेश्चन है थोड़ा कम रहेंगे, लेकिन उसके अलावा एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का भी आपको ध्यान रखना है। इसमें भी अगर आप चाइल्ड और रिप्रोडक्टिव, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पर अगर आप फोकस दोगे, उस डायमेंशन ऑफ यूटेरस, उसका डायमेंशन, शेप ऑफ यूटेरस, इस प्रकार से अगर आप क्वेश्चंस पढ़ोगे तो वो बेनिफिशियल रहेगा। क्योंकि अगेन I said, जिस फील्ड में आप जा रहे हो उसमें आपको क्या काम करना है उसके रिलेटेड आपको नॉलेज होना चाहिए एंड उसी के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सो एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में इन टॉपिक्स को आपको फोकस करना है। बाकी भी टॉपिक्स आप पढ़ सकते हो, लेकिन मेजर फोकस इसमें इन टॉपिक्स को आपको करना जरूरी है। नेक्स्ट थिंग, इंस्ट्रूमेंट्स। तो इंस्ट्रूमेंट्स आपको पता होने चाहिए कौन से इंस्ट्रूमेंट्स किसके लिए कब काम आते हैं, तो वो भी अच्छे से पढ़िए। उसके बाद है जनरल नॉलेज। तो जनरल नॉलेज के भी कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आएंगे, डेफिनेटली आएंगे, ये बोलना मुश्किल है। लेकिन जनरल नॉलेज अब ये क्या है कि जो करंटली चीजें चल रही है, जैसे कि जो रिसेंट किसे भारत रत्न मिला, नोबेल प्राइज किसे मिला, ओलंपिक्स के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जो रिसेंट पैंडेमिक आया है उसके रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, अभी जो नए वायरसेस आए हैं, डिसीजेस आए हैं उसके बारे में, वैक्सीन के रिगार्डिंग या फिर जनरली स्पोर्ट्स के रिगार्डिंग, एंटरटेनमेंट के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो उसका भी आपको ध्यान रखना है, अगर पूछे जाते हैं तो, if not then that's fine. इसके बाद है इंग्लिश एंड इंग्लिश ग्रामर। अब इंग्लिश और इंग्लिश ग्रामर के बारे में अगर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बेसिक टेंसेस, वॉइसेस, मिस्टेक अगर कोई वर्ड दिया है तो उसकी स्पेलिंग मिस्टेक की जाएंगी, तो वो आपको अच्छे से करना है, मतलब करेक्ट स्पेलिंग में आपको लिखना है, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, इस प्रकार से आप इंग्लिश को लास्ट में कर सकते हो। अगर आप CHO की एग्जाम क्रैक करना चाहते हो तो जिस ऑर्डर में मैंने बताया उस ऑर्डर में अगर आप प्रिपेयर करते हो डेफिनेटली आपकी स्टडी तो होगी ही होगी, लेकिन एग्जाम में भी अच्छे से अपीयर करने के लिए आपको और कॉन्फिडेंस मिलेगा। और अगर आपको आपका कॉन्फिडेंस दोगुना करना है तो अभी नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाइए, हमारा ऐप डाउनलोड करिए और हमारा क्रैश कोर्स CHO का, जिसमें हम 28 डेज में 28 लेक्चर्स ले रहे हैं। तो लाइव क्लास अगर आप चाहो तो वो रिकॉर्डेड लेक्चर भी आप देख सकते हो, वॉच कर सकते हो बाद में रिवीजन के लिए। एंड इसमें हम ऐसे रिवीजन पॉइंट्स आपको देने वाले हैं ना भाई कि आप तंग आ जाओगे, सर बहुत हो गया, बहुत रिवीजन पॉइंट्स हुए, बहुत कुछ अभी हम पढ़ लिया ना, हम एग्जाम आ जाए हम तो फाड़ देने वाले हैं। So go download the app, enroll, join into this crash course. के इस वीडियो में बस इतना ही। और इस वीडियो में जो वैल्यू, जो कंटेंट मैंने दिया है ना, पूरा यूट्यूब देख लो, पूरा यूट्यूब छान मारो, ऐसा कंटेंट या फिर CHO के लिए ऐसी प्रिपरेशन टिप्स इस प्रकार से प्रिपेयर करिए, कहीं नहीं मिलेगा। सो वीडियो पसंद आए, जो आना ही चाहिए, लाइक करिए वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हो और आने वाले कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए आप देख रहे हो, जैसे कि आने वाले दिनों में DMER, DHS, AIIMS NORCET जैसे एग्जाम्स आने वाले हैं, उसके प्रिपरेशन के लिए हमारे साथ बने रहिए, सब्सक्राइब करिए, ऐप को डाउनलोड करिए, क्योंकि जो भी कोर्सेस आने वाले हैं वो ऐप पे आने वाले हैं, वीडियोस यहाँ पर आएंगे। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.